Hello friends, welcome to my channel. आज हम आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट वाले अमृतसरी कुलचे की रेसिपी लेके आए हैं। इतने ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, तवे पे बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। और इसको ज़बरदस्त टेस्ट देने के लिए कौन-कौन से इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए हैं, तो चलिए देखते हैं हमने इसको कैसे बनाया है।
यहाँ पे कुलचे बनाने के लिए दो कप मैदे का इस्तेमाल किया है। इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, थोड़ी सी चीनी और इसमें हम ऐड करेंगे बेकिंग पाउडर वन फोर टीस्पून और एक पिंच और थोड़ा सा। बहुत ज़्यादा बेकिंग पाउडर ऐड करने से कुलचे का फिर जब बनाएंगे ना टेस्ट बहुत अजीब सा आएगा, बिगड़ जाएगा। इस वजह से जितनी हमने क्वांटिटी यहाँ पे बताई है बस उतने ही हमें ऐड करना है।
और यहाँ पे हमने आधा कप के करीब दही डाला है, हल्का सा खट्टा दही बहुत अच्छा टेस्ट देता है। और दही में खुद की क्रीमीनेस जो होती है, फैट होता है, बहुत ही बढ़िया कुलचे बन के रेडी होते हैं। तो अच्छे से मिक्स कर देना है पहले हमें दही को। और जो कुलचे का आटा बनाते हैं ना, जितना सॉफ्ट हो सकता है उतना बनाना है हमें, बिल्कुल सॉफ्ट सा आटा, बहुत बढ़िया फिर कुलचे बनते हैं उससे। और जो हमें इसका आटा बनाना है, डो बनाना है, बिल्कुल सॉफ्ट सा बनाएंगे। बहुत ज़्यादा अगर टाइट कड़ा डो बना के रेडी करेंगे तो कुलचे बहुत टेस्टी नहीं बनेंगे, इस चीज़ का ध्यान रखना है। जितना सॉफ्ट हो जाएगा उतना बना के इसको रेडी करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो डो है कितना स्टिकी लग रहा है। स्टार्टिंग में तो बहुत स्टिकी लगता है, लेकिन जैसे जैसे आप इसको मसाज करेंगे और कम से कम पाँच से दस मिनट के लिए मिनिमम तो कीजिए। इस तरीके से आप देख सकते हैं, फोल्ड कीजिए अंदर की तरफ, फिर स्ट्रेच कीजिए इस तरीके से। स्टार्टिंग में तो बहुत स्टिकी लगता है, लेकिन धीरे-धीरे बहुत ही बढ़िया सा डो, एकदम स्मूथ सा सॉफ्ट सा डो बन के रेडी हो जाएगा। और यहाँ पे दस मिनट मसाज देने के बाद में ऊपर एक टीस्पून सिर्फ ऑयल हमें डालना है, अच्छे से लगा देना है सब जगह पर ताकि बोल में ना चिपके। और कम से कम इसे हम एक घंटा रेस्ट कराएंगे। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो दो घंटे भी इसको रख सकते हैं, तब बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। तो इस तरीके से आपको ऑयल अच्छे से लगा देना है। बोल में भी थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे ताकि कहीं भी स्टिक ना हो। और इसको हल्के से गीले कपड़े में कवर करके रखना है, मीन्स वेट टॉवल में। और जब तक हमारा डो रेस्ट कर रहा है तब तक हम आगे की प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पे पैन में हमने थोड़ी सी धनिया इस्तेमाल की है, लगभग टू टीस्पून के करीब। हम बहुत ज़्यादा मसाला नहीं बना रहे हैं, बस अभी के लिए बना रहे हैं, इसलिए हमने बहुत क्वांटिटी नहीं इस्तेमाल की है। और आप चाहें तो जब मसाले पिसे हुए होते हैं वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन एक फ्रेश टेस्ट देने के लिए, जैसे कि ताज़ा पिसे मसाले का टेस्ट अलग आता है, मतलब ज़्यादा अच्छा आता है, इस वजह से हमने यहाँ पे फ्रेश मसाला पीसा है थोड़ा सा। तो दो टीस्पून धनिया, थोड़ी सा जीरा है, वन टीस्पून के करीब जीरा इस्तेमाल किया है। दो चीज़ें आप फ्रेश पीस के डालेंगे ना, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और जो दो चीज़ें और हम इस्तेमाल करने जा रहे हैं वो बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको उन चीज़ों का टेस्ट अच्छा लगता है तो ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। जैसे कि मेथी दाना हमने वन फोर टीस्पून के करीब डाला है। बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने से बहुत कड़वा सा टेस्ट आएगा, बस इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। और बहुत ही थोड़ा सा हमने अजवाइन इस्तेमाल की, लगभग वन फोर टी स्पून के करीब। इन सारी चीज़ों को हल्का हल्का सा हमें भून लेना है मीडियम लो फ्लेम के बीच में।
और मसालों को जलाना बिल्कुल भी नहीं, बहुत ही हल्का हल्का सा भून लेना है। जब ठंडे हो जाएंगे तब इन्हें हम पीस लेंगे। तो यहाँ पे मसाले ठंडे हो चुके हैं। यहाँ पे पेस्टल का इस्तेमाल कर रहे हैं, थोड़ा सा मसाला हमें पीसना है इस वजह से।
और ये हमारे मसाले रेडी हो चुके हैं, इसको हम फिलिंग में इस्तेमाल करेंगे, रख देते हैं साइड में। अब चलिए आगे की प्रिपरेशन कर लेते हैं।
तो यहाँ पे हमने फिलिंग गोभी से बनाई। गोभी कुलचे जो ज़बरदस्त टेस्ट आता है ना, आपको बता नहीं सकते, जब आप बनाएंगे तभी पता चलेगा, बहुत टेस्टी लगते हैं। गोभी को अच्छी तरीके से वॉश कर लेना है और इसे हमें ग्रेट कर लेना है। जो बिल्कुल महीन वाला जो होता है ना ग्रेटर, उसकी मदद से हमें ग्रेट करना है। और यहाँ पे हमारी गोभी अच्छे से ग्रेट हो चुकी है, आप देख सकते हैं। इसको हमें अब रख देना है थोड़ा सा नमक डाल के। इसमें बहुत सारा पानी निकलेगा अभी, तो थोड़ा सा नमक डाल के रख देंगे कम से कम पंद्रह मिनट के लिए। उसके बाद में हम टॉवल से इसको अच्छी तरीके से स्क्वीज़ कर देंगे, सारा का सारा पानी निकल जाएगा। तो यहाँ पे फिफ्टीन मिनट्स हो चुके हैं। अब हमें क्या करना है, एक टॉवल लेनी है, क्लीन टॉवल, किचन टॉवल या फिर कोई से बस साफ़ कपड़ा आप ले सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको सारी गोभी इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से स्क्वीज़ कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना सारा पानी निकला है गोभी का। अगर हम बिना स्क्वीज़ करे इस्तेमाल करेंगे ना तो कुलचे में बहुत ज़्यादा पानी पानी सा हो जाएगा। इस वजह से इस तरीके से हमेशा इस्तेमाल कीजिए गोभी को। पहले से नमक डाल के रख दीजिए फिफ्टीन मिनट्स के लिए, उसके बाद में अच्छी तरीके से सारा पानी इसका निकाल दीजिए, उसके बाद ही गोभी का इस्तेमाल कीजिए तो बहुत अच्छे कुलचे बनते हैं। या फिर आप गोभी का पराठा बनाना चाह रहे हैं तब भी इसी तरीके से गोभी का पराठा भी बनाइए। और यहाँ पे देखिए हमारी गोभी, इसको हम निकाल लेते हैं बोल में। अभी कुछ चीज़ें और इस्तेमाल करेंगे तभी तो बढ़िया सा टेस्ट आएगा, बिल्कुल अमृतसरी कुलचे का। इसके अंदर हमने इस्तेमाल किया, जैसे गोभी जितनी आपने इस्तेमाल की उसकी जस्ट आधा हमने उबला हुआ आलू इस्तेमाल किया, उसको भी हमने ग्रेट कर लिया था। बहुत ज़्यादा आलू नहीं इस्तेमाल करना, बस हल्की सी बाइंडिंग के लिए आलू में थोड़ा सा जो स्टिकीनेस होता है ना, वो उससे अच्छी सी बाइंडिंग आती है सारी चीज़ों में। और जो हमने फ्रेश मसाला अपना बना के रेडी किया तो कम से कम दो से तीन टीस्पून हमने इस्तेमाल किया है इसके अंदर। इसके अंदर जाएगा थोड़ा सा अमचूर पाउडर, तो बहुत नहीं इस्तेमाल किया, सिर्फ आधा टीस्पून। इसके अंदर डाल देंगे बहुत थोड़ी सी अजवाइन, सिर्फ वन फोर टी स्पून के करीब। कोई भी चीज़ एक्सेस नहीं डालनी, में ऐसा नहीं लगे कि कोई मसाला ज़्यादा पता चल रहा है, कोई कम पता चल रहा है, इस तरीके से नहीं डालना है हमें। और जो जो चीज़ें हमने इस्तेमाल करी जैसे गोभी, आलू, अब इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा प्याज, यानी कि सिर्फ एक से दो टेबल स्पून हमने प्याज का इस्तेमाल किया, बिल्कुल बारीक कटा हुआ प्याज इस्तेमाल करना है हमें। इसके अंदर जाएगा बहुत सारी अदरक और खूब सारा लहसुन, यहाँ पे दस से बारह कली लहसुन की बिल्कुल बारीक कटी हुई डालेंगे। और यहाँ पे आधा इंच के करीब अदरक हमने इस्तेमाल की है। कोई भी चीज़ इतनी नहीं इस्तेमाल करनी कि अलग से उसका टेस्ट आए, इस वजह से। अदरक डालने के बाद में हरी मिर्च, जिसकी फ्रेशनेस होती है ना, जो हरी मिर्च आती है ना बाइट में, बहुत ही ज़्यादा टेस्ट बढ़ा देती है। तो हरी मिर्च, स्पाइसी हरी मिर्च होती है ना, जो बहुत ही बढ़िया टेस्ट लगता है फिर खाने में। थोड़ी सी हरी मिर्च इसमें ऐड कर देते हैं।
और हमने यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर नहीं इस्तेमाल किया, आप चाहें तो लाल मिर्च पाउडर आपको पसंद है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। धनिया इस्तेमाल करेंगे।
और हमारे।
इसको अमृतसरी वाला टेस्ट देने के लिए बहुत ही बढ़िया सा मसाला हमने बना के रेडी किया था, जिसको हमने पिंडी छोले में इस्तेमाल किया था। बहुत अच्छा टेस्ट आता है उसकी वजह से, तो यहाँ पे वो इसमें इस्तेमाल कर रहे हैं। इसकी वजह से इसका जो टेस्ट है ना बहुत अच्छा आता है खाने में, फिलिंग का टेस्ट बढ़ जाता है। जब कुलचे बनाते हैं ना बहुत अच्छा लगता है। तो कम से कम एक से डेढ़ टीस्पून हमने इस्तेमाल किया। अगर इस मसाले को रेसिपी चाहिए तो ऊपर लिंक आ रहा होगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाके देख सकते हैं। बहुत ही बढ़िया इसके अंदर अनारदाना वगैरह सारी चीज़ें पड़ी हुई हैं, जिसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो आप भी इस तरह का मसाला बना के रख सकते हैं। और जब भी आपको कोई फिलिंग बनानी है या फिर पिंडी छोले बनाने हैं तो उसमें आप इस्तेमाल करेंगे ना, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। सारी चीज़ों को हमें मिक्स कर देना है, हमारी फिलिंग बन के रेडी हो गई। बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है इसके अंदर से। तो यहाँ पर डो को रखे हुए दो घंटे हो चुके हैं। आजकल का मौसम भी ठंडा है ना, तो डो इतनी जल्दी ख़राब नहीं होता है। अब हमें बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ करनी है जिसकी वजह से तो कुलचे का असली टेस्ट आता है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कितना ज़्यादा स्टिची सा डो बन के रेडी हुआ है, बिल्कुल सॉफ्ट सा डो और हाथों में बिल्कुल भी नहीं स्टिक हो रहा है। बस इसी तरीके का आपको डो बना के रेडी करना है। अब इसकी बड़ी सी शीट बना लेंगे, उसके ऊपर हमें बटर अप्लाई कर लेना है। और बटर डालने के बाद में अच्छी तरीके से बटर लगाएंगे। उसके बाद में थोड़ा सा और हम आटे को स्प्रिंकल कर लेंगे ऊपर सारी अच्छी तरीके से। और कुछ इस तरीके से हमें फोल्ड कर देना है, वापस से बटर लगाना है, वापस से थोड़ा सा हमें मैदे को स्प्रिंकल करना है और इसको फोल्ड कर लेना है कुछ इस तरीके से। और इन पीसेस को हमेशा हल्के से गीले कपड़े से कवर करके रखेंगे ताकि इनके अंदर सॉफ्टनेस बनी रहे, ड्राइनेस बिल्कुल भी ना आए। और जब भी ढाबा या फिर रेस्टोरेंट में हम लोग कुलचे वगैरह खाते हैं ना, तो वो लोग जब सर्व करते हैं गर्मा गर्म कुलचे, उस पर घी लगा के बहुत अच्छा टेस्ट आता है ना। हमने यहाँ पे क्या किया है, कुलचे का टेस्ट और बढ़ाने के लिए बटर इस्तेमाल किया है। इसके अंदर डाल देंगे वन टीस्पून भर के बिल्कुल लहसुन का पेस्ट। तो बहुत ही अच्छा जो गार्लिक का टेस्ट आता है ना, उसके ऊपर लगाते हैं, अप्लाई करते हैं जब बटर एंड में, बहुत बढ़िया टेस्ट बढ़ जाता है। तो इस तरीके से बटर के में हल्का सा हमें भून लेना है इसको, इसका कलर नहीं चेंज करना है, बस हल्का हल्का सा मीडियम लो फ्लेम के बीच में जो गार्लिक है उसको हल्का हल्का सा हमें भून लेना है। जो आप देखेंगे ना बटर में उसकी खुशबू सी आने लग जाएगी, तो इसको हम बोल में निकाल के रेडी कर लेंगे। और इस गार्लिक बटर को जब गर्मा गर्म कुलचे पे अप्लाई करते हैं ना, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है कुलचे का। इसको हमने बना के इस तरीके से रेडी कर लेना है। और यहाँ पे हमारी फिलिंग भी रेडी हो चुकी थी, इसके हम बॉल्स बना लेंगे, उससे ज़्यादा ईजी रहता है। बस आपने कुलचे जब बनाने हैं तो इस तरीके से बॉल बना के पहले रख लीजिए। और स्टफिंग भी आगे पीछे नहीं होती कि पता चले किसी कुलचे में कम स्टफिंग है, किसी कुलचे में ज़्यादा स्टफिंग है, वो झंझट भी नहीं रहता है। तो इस तरीके से हमने बना के रेडी कर लिया है।
तो चलिए फटाफट से बनाते हैं अपने गोभी के कुलचे। जो पीस कट करके रखेंगे ना, सेम उसी तरीके से बस उसको हमें फैला लेना है, उसकी लेयर्स हमें कुछ नहीं बिगाड़नी है इस तरीके से। और हल्का सा बस आटा डस्ट करना है, रोलिंग पिन की भी कोई ज़रूरत नहीं है इसमें। और पूरे कुलचे में भी आप उसे हाथ से बना लेते हैं, रोलिंग पिन की कहीं ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। इस तरीके से फैला लेना है और बस हमने जो फिलिंग की बॉल बना के रेडी करी थी कुछ इस तरीके से उसे रख देंगे। अच्छी तरीके से उसे कवर कर देना है, कहीं से भी ओपन ना हो बस। इसी तरीके की सारे बना के हमें रेडी कर लेने हैं। अब चलिए इनको बना लेते हैं तवे पे। बहुत ही बढ़िया से कुलचे बन के रेडी होते हैं। और जो हमने फिलिंग में सारी चीज़ें ऐड करी हैं उसकी वजह से इनका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आपको बिल्कुल यही लगेगा कि आप किसी रेस्टोरेंट में या फिर ढाबे के कुलचे खा रहे हैं, बहुत अच्छे टेस्ट लगता है। और यहाँ पे बोर्ड के ऊपर थोड़ा सा आटा स्प्रिंकल करेंगे, एक हमें बॉल ले लेनी है, हल्के हाथों से उन्हें फैला लेना है और राउंड सा शेप दे देना है। और थोड़े बहुत फट भी जाते हैं तब भी कोई हर्ज नहीं, वैसे ही तो कुलचे खाने में अच्छे लगते हैं। ऊपर से थोड़ी सी धनिया डाल देंगे और हल्के हाथों से प्रेस कर देंगे, आराम से चिपक जाती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टफिंग हल्की हल्की सी दिख रही है। वैसे ही कुलचे मज़ेदार होते हैं, खाने में अच्छे लगते हैं, बिल्कुल ढाबा स्टाइल रेस्टोरेंट स्टाइल बन के रेडी होते हैं। अब हमें क्या करना है, इसको पलटने के बाद में अच्छी तरीके से हमें पानी लगा देना है ताकि जब तवे पे डालें ना तो अच्छे से चिपक जाएगा। एक चीज़ और ध्यान रखनी, तवा आपका अच्छा खासा गर्म हो जाना चाहिए। अगर तवा अच्छे से नहीं गर्म है तो क्या जो कुलचा आप डालेंगे ना चिपक तो जाएगा लेकिन वो छूटने में बहुत दिक्कत होती है। इसलिए पहले तवे को अच्छे से रेडी कर लीजिएगा, उसके बाद में अपने कुलचे बनाना स्टार्ट कीजिएगा। अच्छे से गर्म होने के बाद में उसको थोड़ा सा ठंडा कर लीजिएगा। उसके बाद इस तरीके से कुलचे पे ऊपर अच्छी तरीके से पानी को अप्लाई करेंगे हम। और यहाँ पे हमारा तवा गर्म हो चुका है, बस इसके ऊपर हमें डाल देना है ताकि अच्छे से चिपक जाए इसके ऊपर। और गैस को यहाँ पे अब थोड़ा सा मीडियम कर देंगे, मीडियम लो पे, बहुत हाई नहीं रखेंगे नहीं तो नीचे से एकदम से वो जल जाएगा। इस चीज़ का ध्यान आपको देना पड़ेगा थोड़ा सा, क्योंकि हर गैस अलग-अलग तरह की होती है, तवा भी कोई मोटा कोई पतले साइज़ का होता है, उस चीज़ का आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। बिल्कुल परफेक्ट कुलचे बन के रेडी होंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर का हल्का हल्का सा ड्राइनेस आ गई है। अब इसे हम पलट के अच्छी तरीके से कुक कर लेंगे, पका लेंगे ताकि ऊपर नीचे अच्छी तरीके से पक जाएगा। और जब अपने हाथों से बनाएंगे ना तो आप खुद ही आपको लगेगा कि आपने बिल्कुल रेस्टोरेंट या फिर ढाबा स्टाइल में बनाया। जो जो चीज़ें हमने इसमें ऐड करी फिलिंग के अंदर, जैसे डो बना के रेडी किया, सेम वैसे ही आप बनाएंगे ना, आपको बहुत पसंद आएंगे और बार बार बनाने का मन करेगा। तो इस तरीके से पलट के हमें इसको बना लेना है और जो ऊपर का भी कलर उसे ब्राउन सा शेड आ जाए, बस हमारे तब कुलचे बन के रेडी हो जाते हैं।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका कलर कितना बढ़िया है, बिल्कुल ढाबा स्टाइल के लग रहे हैं ना देखने में, खाने में भी बहुत मज़ेदार लगते हैं। तो आप भी रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ में शेयर कीजिएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए फ्रेंड्स फैमिली मेम्बर्स के साथ में। और कुलचे के ऊपर जो हमने बटर अपना बनाया है ना, गार्लिक बटर, उसको ज़रूर अप्लाई कीजिएगा, बहुत बढ़िया टेस्ट बहुत बढ़ जाता है। फ्रेंड, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें cook with shiva, अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के लिए, नए नए आइडियाज़ के लिए। और इस टाइप की और भी आपको रेसिपीज़ चाहिए, जैसे कि हमने कश्मीरी रोटी बनाई थी, वो भी बहुत बढ़िया लगती है खाने में, उसका लिंक ऊपर आ रहा होगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाके देख सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ये कुलचे आप बनाइएगा, कश्मीरी रोटी, और भी कई सारी रेसिपीज़ हैं जो कि प्लेलिस्ट में आप जाके देख सकते हैं हमारे चैनल cook with shiva पे। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए take care and thanks for watching.